प्रिय विद्यार्थी साथियों, इस वीडियो में आपको हम महाराजा छत्रसाल बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी छतरपुर के आधार पाठ्यक्रम के अंतर्गत हिंदी भाषा का पेपर दिखा रहे हैं। इस पेपर में कुल 50 वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे गए हैं। सभी प्रश्न अनिवार्य है और प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक है। पास होने के लिए सत्रह अंक लाना आवश्यक है। यह वीडियो B A B com B S C B H S C B B A B C A first year के सभी विद्यार्थियों के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। शासकीय महाविद्यालय पलेरा, जिला टीकमगढ़ की मेडम प्रोफ़ेसर डॉक्टर चन्द्रावती निराला जी का बहुत बहुत आभार। उन्हीं के सौजन्य से हमें यह पेपर प्राप्त हुआ है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिए। धन्यवाद। हिंदी भाषा के पेपर में पूछे गए प्रश्न इस प्रकार हैं। प्रश्न एक, मातृभूमि का वस्त्र या परिधान क्या है? ए, समुद्र, बी, नदियाँ, सी, नीला आकाश, डी, बादल। प्रश्न दो, रत्नाकार का समानार्थी शब्द है। ए, रत्न, बी, समुद्र, सी, नदियाँ, डी, सूर्य। प्रश्न तीन, मातृभूमि किसकी सगुण मूर्ति है? ए, जीवन की, बी, ईश्वर की, सी, आत्मा की, डी, मनुष्यों की। प्रश्न चार, राष्ट्रकवि की उपाधि किस कवि को प्रदान की गई है? A Suryakant Tripathi Nirala, B Jaishankar Prasad, C Maithili Sharan Gupt, D इनमें से कोई नहीं। प्रश्न पाँच, मातृभूमि किस युग की कविता है? ए द्विवेदी युग, बी भारतेंदु युग, सी छायावाद युग, डी नई कविता। प्रश्न छह, शतरंज के खिलाड़ी कहानी के लेखक हैं। A Ramchand Shukla, B Premchand, C Sharad Joshi, D रघुवीर सहाय।
प्रश्न सात, शतरंज के खिलाड़ी के माध्यम से दिखाया गया है। ए, अंग्रेज़ शासकों का दमन, बी, अंग्रेज़ शासकों का पतन, सी, शतरंज के खेल का महत्व, डी, खिलाड़ियों की खेल भावना। प्रश्न आठ, शतरंज का खेल मीर और मिर्ज़ा की किस प्रवृत्ति को बताता है? ए, राष्ट्रीय प्रवृत्ति को, ब, समृद्धि एवं सम्मान को, सी, विलासी प्रवृत्ति को, डी, स्वाभिमानी प्रवृत्ति को। प्रश्न नौ, उपन्यास सम्राट कहा जाता है। ए, आचार्य शुक्ल को, B, Munshi Premchand, C, Sharad Joshi, D, Vrindavan Lal Verma. प्रश्न दस, अंग्रेज़ी सेना का लखनऊ में प्रवेश का क्या कारण था? ए, शहर में शांति स्थापित करने के लिए, बी, वाजिद अली शाह की सुरक्षा के लिए, सी, लखनऊ पर अधिकार करने के लिए, डी, मिर्ज़ा की गिरफ्तारी के लिए। प्रश्न ग्यारह, अन्न की नष्टार्थी देवी कौन है? ए, इला, बी, झिल्ली, सी, इल्ली, डी, चना। प्रश्न बारह, खैर सरकार जागी, मंत्री जागे, अफसर जागे, फाइलें उदित हुई, ऐसा किसने कहा? ए, छोटे अफसर ने, बी, बड़े अफसर ने, सी, किसान ने, डी, लेखक ने। प्रश्न तेरह, शहर के अखबारों में किसकी चर्चा जोरों पर थी? ए, चने की, बी, बाजरे की, सी, गेहूँ की, डी, ज्वार की। प्रश्न चौदह, जीप पर सवार इल्लियाँ निबंध में लेखक ने किसके ऊपर व्यंग किया है? ए, सरकारी कर्मचारियों पर, बी, समाज के लोगों पर, सी, किसानों पर, डी, राजनेताओं पर। प्रश्न पंद्रह, लेखक के अनुसार राजधानी को किसने घेर लिया था? ए, किसानों ने, बी, रेंगती हुई रिपोर्टों ने, सी, वकीलों ने, डी, नागरिकों ने।
प्रश्न सोलह, रामायण की रचना मूल रूप से किसने की थी? A Tulsidas, B Vedvyas, C Valmiki, D Sant Eknath. प्रश्न सत्रह, रामायण किस युग की रचना है? ए त्रेता युग, बी द्वापर, सी सतयुग, डी कलयुग। प्रश्न अठारह, स्वामी करपात्री ने रामायण मीमांसा की रचना करके रामगाथा में कौन सा आयाम जोड़ा? ए भावात्मक, बी सांस्कृतिक, सी सामाजिक, डी वैज्ञानिक। प्रश्न उन्नीस, बौद्ध परंपरा में श्री राम से संबंधित कथाएं उपलब्ध है। ए दशरथ जातक में, बी अनामक जातक में, सी दशरथ कथानक में, डी उपरोक्त सभी में। प्रश्न बीस, जैन परंपरा के अनुसार राम का मूल नाम क्या था? A Pinak, B Padam, C Madhav, D Raghav. प्रश्न इक्कीस, लेखक के अनुसार उत्साह क्या है? ए भाषा में आवेग की उमंग, बी क्रोध में ईर्ष्या की उमंग, सी सुख में दुख की उमंग, डी साहसपूर्ण आनंद की उमंग। प्रश्न बाईस, उत्साह कौन उत्पन्न करता है? ए कर्म भावना, बी फल भावना, सी दया भावना, डी द्वेष भावना। प्रश्न तेईस, कर्म के अनुष्ठान से प्राप्त आनंद कितने प्रकार के होते हैं? ए चार प्रकार, बी दो प्रकार, सी तीन प्रकार, डी पाँच प्रकार। प्रश्न चौबीस, उत्साह की गिनती कैसे गुणों में होती है? ए बुरे गुणों में, बी अच्छे गुणों में, सी दोनों में, डी इनमें से कोई नहीं। प्रश्न पच्चीस, उत्साह किस प्रकार का निबंध है? ए हास्यास्पद, बी मनोवैज्ञानिक, सी मनोविकार संबंधी, डी विवादास्पद।
प्रश्न 26 भारतवर्ष की एकता किसमें छिपी है? ए, विविधताओं में, बी, धर्म में, सी, कर्म में, डी, जाति में। प्रश्न 27 पहाड़ और रेगिस्तान की जिंदगी कैसी होती है? ए, सरल, बी, विविध, सी, पहाड़ी, डी, मुश्किल। प्रश्न 28 भारतीयों को एकता के सूत्र में बांधने का मूल क्या है? ए, सांस्कृतिक एकता, बी, भाषा, सी, व्यवहार, डी, संविधान। प्रश्न 29 नदियों और पठारों में रहने वाले लोग किस तबीयत के होते हैं? ए, मुश्किल तबीयत, बी, शर्मीली तबीयत, सी, किसानी तबीयत, डी, इनमें से कोई नहीं। प्रश्न 30 रामधारी सिंह दिनकर की रचना कौन सी है? ए, जूठन, बी, भारत एक है, सी, तिरछी, डी, उसने कहा था। प्रश्न 31 आदि शंकराचार्य का जन्म भारत के किस राज्य में हुआ? A, Kerala, B, Punjab, C, Madhya Pradesh, D, Bihar. प्रश्न 32 आदि शंकराचार्य ने किस दर्शन की स्थापना की? ए, योग, बी, मीमांसा, सी, अद्वैत वेदांत, डी, सांख्य। प्रश्न 33 भारत में चार मठों की स्थापना किसके द्वारा की गई? A, Tulsidas, B, Adi Shankaracharya, C, Ramanand, D, Ramakrishna Paramhans. प्रश्न 34 द्वारिकापुरी में किस मठ की स्थापना है? ए, ज्योतिर्मठ, बी, श्रृंगेरी मठ, सी, गोवर्धन मठ, डी, शारदा मठ। प्रश्न 35 शंकराचार्य की दृष्टि में जगत क्या है? ए, मिथ्या, बी, सत्य, सी, अनंत, डी, पूर्ण सत्य।
प्रश्न छत्तीस, केसरी किसका पर्याय है? ए मंथन, बी उद्वेलन, सी सिंह, डी मृग। प्रश्न सैंतीस, नभ का पर्यायवाची शब्द है। ए खाना, बी खोना, सी धरती, डी आकाश। प्रश्न अड़तीस, निरपेक्ष का विलोम है। ए सापेक्ष, बी अपेक्षित, सी अनपेक्षित, डी उपेक्षित। प्रश्न उनचालीस, पद छोड़ने के लिए लिखा गया पत्र। ए प्रार्थना पत्र, बी आवेदन पत्र, सी त्याग पत्र, डी नियुक्ति पत्र। प्रश्न चालीस, पहले लिखे गए पत्र का स्मरण कराने के लिए लिखा गया पत्र। ए अध्यादेश, बी अनुस्मारक, सी आदेश, डी अधिसूचना। प्रश्न इकतालीस, दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार को कहते हैं। ए समास, बी संधि, सी रस, डी अलंकार। प्रश्न बयालीस, रजनीश में कौन सी संधि है? ए दीर्घ संधि, बी यण संधि, सी वृद्धि संधि, डी गुण संधि। प्रश्न तिरतालीस, संधि के मुख्य कितने प्रकार होते हैं? ए दो, बी एक, सी तीन, डी चार। प्रश्न चवालीस, व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने से जो परिवर्तन होता है उसे कहते हैं। ए व्यंजन संधि, बी स्वर संधि, सी विसर्ग संधि, डी इनमें से कोई नहीं। प्रश्न पैंतालीस, विसर्ग संधि का उदाहरण है। ए नवागत, बी रजनीश, सी वागीश, डी प्रातःकाल। प्रश्न छियालीस, खालिस्तान का अर्थ ईश्वर के साथ संबंध स्थापित करना है। ए धर्म, बी अवधारणा, सी पूजा, डी भक्ति। प्रश्न सैतालीस, हिंदू धर्म को वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था? ए हिंदुस्तानी धर्म, बी हिंदू धर्म, सी सनातन धर्म, डी पारसी धर्म। अगला प्रश्न है प्रश्न अड़तालीस, उपनिषदों की कुल संख्या कितनी है? ए 111, बी 108, सी 106, डी 107। प्रश्न उनचास, मनुष्य के भावों की अभिव्यक्ति का सशक्त माध्यम है। ए ज्ञान, बी जीवन, सी भाषा, डी दर्शन। प्रश्न पचास, भारतीय अर्थव्यवस्था में बदलाव का श्रेय किसको दिया जाता है? ए केंद्रीकरण, बी वैश्वीकरण, सी निजीकरण, डी उदारीकरण। इस पेपर में पूछे गए प्रश्नों के उत्तर यदि आप जानना चाहते हैं और हिंदी भाषा के पेपर की अच्छी तैयारी करना चाहते हैं तो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई प्लेलिस्ट की लिंक को क्लिक कीजिए, आपको पूरे कोर्स के वीडियो मिल जाएंगे। आशा है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए। धन्यवाद।